दोस्तों कैसे हैं आप सभी डेडे टुचिका में आपका बहुत बहुत स्वागत है I hope कि आप सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे दोस्तों आज मैं आप से सेर करने वाली हूँ एक स्ट्रीम हेयर ग्रूथ रिमेडी को जो आपके बालों को टूपने से बचाएगा आपके बालों को जड़ से मजबूत करेगा और साथी आपके नए बाल को रिग्रो करेगा दोस्तो ऐसे तो डेली ही हमारे कुछ ने कुछ बाल गिरते हैं लेकिन बाल जब बहुत ही अधिक मात्रा में गिरने लगे तो हमें चिंता होने लगती है हमारे बाल बहुत जादा गिर रहे हैं जहर रहे हैं तो हम ऐसे में करें क्या तो दोस्तो बालों को जहरने से बचाने के के लिए आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर अभी तक आपने मेल चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीज मेल चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई वीड स्टिफिकेशन आपको मिल जाए चलिए दोस्तों आज का वीडियो सुरू करते हैं सबसे पहले आप एक फ्रेस अलुवीरा लीफ को ले लीजेए अब इस लीफ के दोनों साइट के काटे को निकाल दीजिए अब इसके उपर के लेयर को हटा दीजिए इसके सारे जेल को नि जेल की वाकि कुछ और होती हैं दोस्तों हम्रेड परसें अगर आपताजी यह लीफ को लेते हैं तो कर स्लिप सेल जेल इक लिकता है 100% लावले परूर होता है और साथ इसमें विटामिन E भी होता इसलिए एलोवीरा जेल हमारे सेहत के साथ साथ हमारे बालों के लिए और हमारे स्कीन के लिए बहुत ही फाइबर मन्द होता है मैंने हाँ फ्रेश एलोवीरा जेल को निकाल लिया है अब हमें इस जेल को एक mixer grinder में डाल कर इसे grind कर लेना है मैंने विरा जेल को grind कर लिया है अब इसे clean ball में निकाल लेना है देखे कितनी अच्छी तरह से blend हो गया है दोस्तों आप इसे जब भी अपने बालों के जड़ों में लगाएंगे और जिए तो आपको बहुत यह उच्छा result मिलेगा अब हम इसमें एक विटामिनी के capsule को एट करेंगे आपको इस रेमेडी में एक विटामिनी के capsule को यूँच करना है अब हम इसे किसी season के help सेस्को कट कर लेंगे और इसके ऑइयल को इसमें डाल देंगे अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों विटामीनी का कैपसुल हमारे बालों के लिए और हमारे इसकिन के लिए बहुत ही फाइदे बंद होता है इसमें धेर सारी अंटियोक्सिडेंट प्रोपर्टीज होती है जो हमारे बालों की लंबाई को बढ़ाती ह हमारे बालों की चमक को बढ़ाती है और साथ ही हमारे बालों के सभी समस्याओं को खतम करती है दोस्तों अगर आपके बालों में फंगल इंफेक्शन है तो विटामीनी उसे भी दूर करती है विटामीनी हमारे बालों को नरिश करता है हमारे बालों को पोशन देता है बालों की सभी समस्याव को खतम करेगा आप चाहें तो इसमें कैस्टर राइल को भी मिला सकते हैं तो हमें यहाँ पर दो चमच नाडियल तिल को एड़ कर लेंगे अब इन सब को हमें अच्छी तरह से निक्स कर लेना है दोस्तो आप जब भी इसे अपने बालों की जड़ों में लगाएंगे तो आपको कमाल का रिजल्ट मिलेगा दोस्तो आप इसे सब्ता में कम से कम दो बार अपलाई कीजिए अपनी बालों की जड़ों में इससे आपके बालों की जड़े मजबूत होंगी आपके बालों का गिरना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा बालों की लंबाई बढ़ेगी बालों का रूखापन खतम होगा दो मुहें बालों की समस्या दूर होगी और नए बालों गनाय स्टार्ट होंगे और गंजेपन की समस्या दूर होगी और साथ ही साथ उम्र से पहले सफेद हो रहे बालों की समस्या भी खतम होगी अब हमारा रिमेडी बनकर बिल्कुल डेडिंग हो गया आप इस्थानी के दो घंटे पहले इसे अपने बालों के जड़ों में लगाए और पांच मद तक मसाज करें पाज मत मसाज करने के वाद आप इसे दो घंटे तक अपने बालों में लगे रहने दे और दो घंटे के बाद आप इसे किसी विमाइल संपू से अपने बालों को धोई बालों का ज़ड़ना रुखेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों की ग्रोथ बढ़ेगी और किसी प्रकार का कोई fungal infection है, किसी प्रकार का bacterial infection है, तो उसे भी दूर करता है aloe vera और नारियल तेल का क्या कहना, ये अपने आप में ही सम्पून पोसन है, खासकर गल्वी के दिनों में नारियल तेल का ही इस्तमाल करें उड़े बालों की जड़ों में इसे लगाएं, जिस प्रकार से हम तेल को लगाते हैं, उसी प्रकार से आपको इसे लगाना है आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी, आपके बालों का वालूम बढ़ेगा, आपके बाल सिल्की और शाहिनी हो जाएंगे और साथ इसाथ दो मुहेबालों की समस्या से आपको चुटकारा मिलेगा आप इसका इस्तेमाल करें और मेरे साथ इसका फिट्बेक जरूर सेयर करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और मेरे चैनल रेजियन टुचिका को जरूर से जरूर सबस्क्राइब करें आज के वीडियो बस इतना ही मैं आपसे फिर मीलूँगी एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक क्या